नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका मेरे चैनल Khushi Monu Lifestyle पर। फ्रेंड्स, Pregnancy के दौरान यूं तो गर्भवती महिला के शरीर में कई तरह के अलग-अलग बदलाव आते हैं। इन्हीं में से एक बदलाव है Pregnancy के दौरान आपका पेट कड़क या टाइट होना। जी हाँ फ्रेंड्स, Pregnancy के दौरान गर्भवती महिलाओं को उनके पेट, पेट के निचले हिस्से, पेल्विक एरिया में काफी दबाव महसूस होने लग जाता है, जिसकी वजह से उनका पेट बार-बार कड़क होने लग जाता है। Pregnancy के दौरान आपका पेट का बार-बार कड़क होना न सिर्फ गर्भवती महिला के लिए ही परेशानी देने वाला होता है, बल्कि इससे गर्भ में पल रहे बच्चे को भी काफी नुकसान हो सकता है। इसीलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Pregnancy के दौरान गर्भवती महिला का पेट अगर बार-बार कड़क हो रहा है तो इसे कैसे ठीक किया जाए, यानी कि इसे ठीक करने के क्या उपाय हो सकते हैं जिससे कि आपको तुरंत ही आराम मिल जाए और आपको इससे कोई भी परेशानी ना हो। इन सारी बातों को जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहे और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि Pregnancy के दौरान गर्भवती महिलाओं का पेट टाइट क्यों होता है, इसके पीछे क्या कारण हो सकती है। इसका सबसे पहला कारण है आपके शरीर में हो रहे हार्मोनल बदलाव। जी हाँ फ्रेंड्स, आपके शरीर में हार्मोनल बदलाव होने की वजह से आपको खाना ठीक से नहीं पचता है, गैस, कब्ज, अपच इनकी समस्या होने लग जाती है और इसी वजह से आपका पेट कई बार टाइट हो जाता है। दूसरा कारण है Pregnancy के शुरू शुरुआती दिनों में अगर आपका पेट टाइट हो रहा है तो ये आपके गर्भपात होने का संकेत भी हो सकता है। लेकिन गर्भपात होने का संकेत उसी कंडीशन में होता है कि अगर आपका पेट टाइट हो रहा है, इसके साथ-साथ आपको वजाइनल ब्लीडिंग हो रही है और आपको पेट के निचले हिस्से में ऐंठन, चुभने वाला दर्द हो रहा है, इसके साथ-साथ ब्लीडिंग के साथ आपको टिश्यू आ रहे हैं, आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो ये गर्भपात होने के संकेत होते हैं। इसका तीसरा कारण है Pregnancy की दूसरी तिमाही में जब आपका पेट का आकार बढ़ने लग जाता है, यानी कि आपके गर्भाशय का आकार बढ़ता है, तो इससे आपके लिगामेंट्स, आपकी मांसपेशियां, आपकी स्किन में खिंचाव आता है, इससे भी कई बार आपका पेट टाइट हो जाता है। इसका चौथा कारण है कि Pregnancy के दौरान आपको नहीं पता होता है कि आपको झटके से चलना नहीं चाहिए, झटके से बैठना नहीं चाहिए, झटके से उठना नहीं चाहिए और अगर गलती से आप झटके से बैठ जाती हैं या आपको एकदम से पेट में झटका लग जाता है तो इससे भी आपका पेट टाइट होने लग जाता है। इसका पांचवा कारण है Pregnancy की तीसरी तिमाही में अगर आपका पेट टाइट हो रहा है तो ये आपके लेबर पेन आने का संकेत भी हो सकता है। लेकिन लेबर पेन आने का संकेत ये तभी हो सकता है जब आपको आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द हो रहा है, आपकी कमर में भी दर्द हो रहा है और आपको चुभने जैसा दर्द सा महसूस हो रहा है, तो ये आपके लेबर पेन भी हो सकते हैं। इसके अलावा इसके और भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि Pregnancy के दौरान अगर आपका बच्चा बहुत ज्यादा एक्टिव है, हेल्दी है और वो आपके पेट में लात मारता है, तो ऐसी कंडीशन में भी आपका पेट टाइट होने लग जाता है। इसके अलावा अगर आप Pregnancy के दौरान जब आपका गर्भाशय काफी बढ़ जाता है, इस दौरान अगर आप बहुत ज्यादा खाना खा लेती हैं तो ऐसी कंडीशन में आपके बच्चे को आपके गर्भ में मूवमेंट्स करने के लिए जगह नहीं मिलती, जिसकी वजह से आपका पेट टाइट रहने लग जाता है। तो फ्रेंड्स, Pregnancy के दौरान आपके पेट टाइट होने के ये कुछ कारण हो सकते हैं, लेकिन इसे ठीक कैसे किया जाए ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो देखने के बाद Pregnancy में आपके लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल है, पसंद आता है आपको, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, पड़ोसी और अपने आसपास जो भी प्रेग्नेंट महिलाएं आपके रह रही हैं उनके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। इसके साथ ही मुझे कमेंट में जरूर बताएं कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। इसके अलावा अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपनी Pregnancy को अच्छे से एंजॉय करें। धन्यवाद।